जिले में धारा 144 लागू होने के बाद बिना वैध अनुमति के रैली निकालकर धारा 144 का उल्लंघन किए जाने के मामले में कोतवाली पुलिस के द्वारा विधानसभा क्षेत्र क्रमांक 110 के प्रत्याशी कंकर मुंजारे, राजा लिल्लारे, ओमकार माहुले, विनोद पांडव, मनोज सय्याम, रामदयाल रांगडाले, रवि कुथे सहित 40 से 50 समर्थकों के विरुद्ध धारा 188 भारतीय दंड विधान के तहत अपराध दर्ज किया गया है।
प्राप्त जानकारी के अनुसार विधानसभा चुनाव प्रक्रिया के चलते जिला बालाघाट में 9 अक्टूबर 2023 से धारा 144 लागू थी। विधानसभा क्षेत्र क्रमांक 110 के प्रत्याशी कंकर मुंजारे के द्वारा लोकतंत्र बचाओ मार्च के संबंध में अनुमति चाही गई थी, किंतु कानून व्यवस्था के दृष्टिगत प्रत्याशी कंकर मुंजारे के द्वारा पेश किए गए अनुमति आवेदन निरस्त कर दिया गया था। किंतु आवेदन निरस्त किए जाने के बाद 2 दिसंबर को 2 बजे प्रत्याशी कंकर मुंजारे ने अपने 40-50 समर्थकों के साथ बिना वैध अनुमति के एक रैली राम मनोहर लोहिया चौक से निकाली गई, जो हनुमान चौक से मेन रोड मार्केट होते हुए कालीपुतली चौक, अवंतीबाई चौक से होकर वापस कालीपुतली चौक, अंबेडकर चौक से होते राम मनोहर लोहिया चौक में समाप्त की गई। जबकि 9 अक्टूबर 2023 से जिले में धारा 144 के अंतर्गत प्रतिबंधात्मक आदेश लागू था, जिसके अनुसार बिना वैध अनुमति के जुलूस में रैली इत्यादि निकालने पर प्रतिबंध लगाया गया था। किंतु प्रत्याशी कंकर मुंजारे और उनके समर्थकों के द्वारा उक्त रैली बिना अनुमति निकालकर उक्त आदेश का उल्लंघन किया गया था। प्रत्याशी कंकर मुंजारे और उनके समर्थकों के द्वारा 144 के उल्लंघन किए जाने के फलस्वरूप धारा 188 भारतीय दंड विधान के तहत कार्रवाई किए जाने हेतु भूपेंद्र अहिरवार तहसीलदार कार्यपालिका दंडाधिकारी के द्वारा सिटी कोतवाली बालाघाट को पत्र लिखा गया था। इसके पालन में कोतवाली पुलिस ने प्रत्याशी कंकर मुंजारे बालाघाट, राजा लीलारे खैलांजी, ओमकार माहुले ग्राम कोसमी, विनोद पांडव बैहर, मनोज संयाम बैहर, रामदयाल राहंगडाले मगरदर्रा, रवि कुथे रजेगांव सहित 40-50 समर्थकों के विरुद्ध धारा 188 के तहत अपराध दर्ज किया गया है, जिसकी जांच की जा रही है।